कुरणम हमारी के मौझूदा दौर में जहां हमारा देश तीसरी लहर से जूच रहा है तो वहीं केंद्री वित्तमंत्री निर्मिला सीता रमंड ने देश की आर्थिक नबस को टटोलते हुए आज अपना चौथा बजट देश के समक्ष पेश किया नाकपुर के हमारे चुरिंदा वित्ये विशलेशकों की नजर में इस बजट में क्या माइने हैं और कैसा होगा हमारा आगामी वित्ये वर्ष 2022-2023 का बजट आईए जानते हैं वीकेबी नियूज की इस खास पेशकश में ज्वेलरी इंडस्टी के लिए बजट मैं कह सकता हूं कि संतुलित था जीएस्टी और इंपोर्ट ड्यूटी दोनों में हमें अपेक्षाई थी कि यह कम होगी क्योंकि आज भी इंपोर्ट ड्यूटी काफी ज्यादा है गोल्ड पे इसी वज़े से आज भारत और भारत के काफी अंतर है सेम ऐसे जीएस टी को देखे भी था कि इस इंडस्टी में करीब पहले वाट जो वन परसेंट था भाद में त्री परसेंट जीएस्टी में परिवर्तित हुआ था तो इंडस्टी को लगा था कि अबीजीएस्टी अच्छा-खासा कलेक्शन गवर्मेंट के पास आया है तो शायद इस वज़े से GST कम हो सकती है परन्तु नहीं हुई और संतोजनक बज़ेट मैं कह सकता हूँ किसी प्रकार के नए रिस्टिक्शन इंडस्ट्री पर नहीं है यही हम लोग थोड़ा सा इसी में काफी खुश है और अगर GST अभी भी कम होती है आगे भविश्य के लिए तो इससे बढ़िया कुछ नहीं इंडस्ट्री बहुत हैपी रहेगी अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिट्यूट है जहां पर एरलाइन एंड एरपोर्ट होस्पितालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां कैमपस इंडिव्यू, गाइदेंस पाइंडस्री एक्सपर्ट, प्रक्तिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फाकल्टी, परस एक्सरी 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 निए टार टूरिजमा है जए निए भाइदेंस इंग।